Hello dear student, my name is Shivam Sharma, welcome to my channel S S chemistry. आज मैं लेकर आऊँ आपके लिए nitrene. Nitrene क्या होती हैं फुल डिस्कस करने वाला हूँ इस लेक्चर में, ठीक है। देखो इसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं इंट्रोडक्शन के बारे में, type of nitrene and stability of nitrene, formation of nitrene, ठीक है। इन फोर हेडिंग्स के ऊपर फोकस करना है nitrene के टॉपिक में, ठीक है। चलो, और इससे बाहर कुछ नहीं आएगा nitrene से रिलेटेड। और आप जिस भी क्लास में हैं टेंशन ना लें, बस इतना आप कंप्लीट कर लें। किसी भी क्लास में अगर nitrene पूछी जा रही है आपसे तो आप इतना लिखेंगे, आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। चलो, बहुत ही अच्छी सी स्लाइड बनाई हुई है, आपको बहुत ही अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी nitrene से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं लेक्चर को बिना किसी देर किए हुए। तो सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन के बारे में कि भाई nitrene जो है वो क्या होती हैं और इसका फॉर्मूला क्या होता है और इसके एग्जांपल्स, ठीक है। चलो देखो, सबसे पहली बात मैं बताना चाहूँगा आपको, सिक्स इलेक्ट्रॉन इन ऑक्टेट। इसके ऑक्टेट में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो इलेक्ट्रॉन जो है वो बॉन्ड पेयर में हैं और दो इसके पास लोन पेयर हैं, दो इसके पास लोन पेयर हैं, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए, सिक्स इलेक्ट्रॉन, यानी कि इसके पास सिक्स इलेक्ट्रॉन है ऑक्टेट में, ठीक है। चलो, हाईली अनस्टेबल या एक हाईली अनस्टेबल स्पीसीज होती है, ठीक है, स्टेबल नहीं होती, ये बहुत ही फास्ट रिएक्शन करती है, बहुत ही जल्दी, ठीक है, वेरी शॉर्ट लिविड, इसीलिए ये कम समय के लिए जीवित रहती है, बहुत ही फास्ट रिएक्शन कर जाती है, ठीक है। चलो, इनकम्प्लीट ऑक्टेट, इसका ऑक्टेट जो है वो इनकम्प्लीट होता है। भाई ऑक्टेट कंप्लीट होने के लिए कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, एट इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब इसके पास कितने हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन है, तो इसका ऑक्टेट जो है वो कंप्लीट नहीं है, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें इंट्रोडक्शन में आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है, जिससे कि अच्छा लगने लगे कि भाई हमने कुछ ना कुछ nitrene में बहुत ही अच्छे से लिखा हुआ है, ठीक है। हाईली रिएक्टिव, अभी मैंने क्या कहा, ये अनस्टेबल होते हैं इसीलिए हाईली रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। अगर बात करें इसके जनरल फार्मूले के बारे में तो ये इसका फार्मूला है। भाई ये जो बॉन्ड बनाएगा, इस बॉन्ड से ये जो बॉन्ड बनेगा, एक मिनट रुक जाइए, ये जो बॉन्ड सिंगल बॉन्ड आपको दिख रहा है ये वाला, इस बॉन्ड से कोई भी कंपाउंड लगा हुआ हो, ज़रूरी नहीं कार्बन से ही बॉन्ड बना रहा हो, नाइट्रोजन जो है ज़रूरी नहीं कि वो कार्बन से ही बॉन्ड बना रहा हो, यहाँ पे कोई भी कंपाउंड लगा हो सकता है, यहाँ पे कोई भी कंपाउंड लगा हो सकता है, ठीक है। और इसके पास ये दो लोन पेयर रहेंगे रहेंगे, ठीक है। चलो, ये हो गया इसका जनरल फार्मूला। अगर एग्जांपल्स की बात करें तो यहाँ पे तीन nitrene दी गई हैं, एक एच एन और C H three C double bond O और नाइट्रोजन, ठीक है। फिर उसके बाद C H two double bond C H single bond nitrogen, ठीक है। तो ये सारे एग्जांपल्स हैं nitrene के, ठीक है। चलो, इतनी बात आपके समझ में आई होगी बहुत ही अच्छे से कि भाई nitrene क्या होती है और इसके एग्जांपल्स भी अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। चलो, तो अब बात करते हैं type of nitrene की। भाई nitrene जो है वो कितने टाइप की होती है, ठीक है। तो आपको बता दूँ nitrene जो है वो जनरली टू टाइप की होती है, सिंगलेट और ट्रिपलेट। अब सिंगलेट और ट्रिपलेट क्या होती है, देखो देखो सिंगलेट में क्या होता है, इसके दोनों लोन पेयर जो हैं, दो लोन पेयर इसके पास होते हैं और इसका एक पी ऑर्बिटल जो है वो बैक एंड रहता है। कैसे, देखो इसका एटॉमिक नंबर सेवन होता है, अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो one S two, two S two, two P three, ठीक है। अब यहाँ पे यहाँ पे क्या हुआ, अब इसने बॉन्ड तो एक ही बनाया है, अब एक बॉन्ड बनाएगा इस वाले इलेक्ट्रॉन से बना लेगा। अब इसके पास दो लोन पेयर रहेंगे रहेंगे, ठीक है, और ये पी ऑर्बिटल जो है वो बैक एंड है। तो इसके अगर हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो दो लोन पेयर हैं इसमें और एक सिग्मा बॉन्ड है, एक सिग्मा बॉन्ड है, तो तीन टोटल हो गए और टोटल तीन हो गए, तो इसका मतलब एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है, sorry S P two, S P two hybridization, singlet nitrene बोलते हैं इसको। और ये जो है वो डायामैग्नेटिक होती है। क्यों डायामैग्नेटिक होती है? क्योंकि इसके पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होता। यहाँ आप देख सकते हैं इसके ऑर्बिट में कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, इससे तो बॉन्ड बन जाएगा, बाद में बचेंगे ये दो वाले, ठीक है। चलो तो आपके समझ में आई होगी कि भाई सिंगलेट nitrene क्या होती है। चलो अब आपको समझाता हूँ मैं कि भाई ट्रिपलेट nitrene क्या होती है। देखो ट्रिपलेट nitrene में क्या होता है कि देखो यहाँ पे क्या था, ये वाला इलेक्ट्रॉन जो था ये एक्साइटेड होकर ये खाली वाले पी पी ऑर्बिट में चला गया, ठीक है। अब यहाँ पे तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए, तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए। अब बॉन्ड तो एक से ही बनेगा, बॉन्ड तो एक ही बनाता है, nitrene में क्या होता है बॉन्ड एक बनता है। अब दो इलेक्ट्रॉन इसके अनपेयर्ड हो गए। तो अगर बात करें इसके स्ट्रक्चर की, तो स्ट्रक्चर इसका कैसा होगा, स्ट्रक्चर होगा इसका लीनियर, ठीक है, स्ट्रक्चर होगा इसका लीनियर। और हाइब्रिडाइजेशन एसपी हाइब्रिडाइजेशन क्यों, क्योंकि इसके पास एक लोन पेयर और एक सिग्मा बॉन्ड, तो टोटल टू, यानी कि एस और पी, ठीक है, एक एस और एक पी, तो एस पी हाइब्रिडाइजेशन इसको बोलते हैं ट्रिपलेट nitrene. और ये जो है वो पैरामैग्नेटिक होगा, ये जो nitrene है वो पैरामैग्नेटिक होगी। क्यों होगी? क्योंकि इसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। पैरामैग्नेटिक जब हम जब उस कंपाउंड को बोलते हैं या एटम को बोलते हैं जब उसमें कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हो। अब इसमें दो दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ये पैरामैग्नेटिक हो गया, ठीक है। तो I hope आपके समझ में आया होगा कि nitrene जो है वो कितने टाइप की होती हैं, ठीक है। चलो तो अब बात करते हैं स्टेबिलिटी ऑर्डर के बारे में। देखो ट्रिपलेट nitrene जो है, एक मिनट, ट्रिपलेट nitrene जो है वो ज़्यादा स्टेबल है सिंगलेट nitrene से। क्यों? क्योंकि reason is bond length more triplet nitrene, triplet nitrene की बॉन्ड लेंथ जो है वो ज़्यादा है। कैसे? देखो यहाँ पे एक मिनट रुक जाइए, देखो यहाँ पे ये ट्रिपलेट है, ट्रिपलेट में कैसी स्ट्रक्चर है, लीनियर। लीनियर कैसी स्ट्रक्चर होती है, लीनियर, जैसे कि यहाँ पे सेंटर में नाइट्रोजन और एक बॉन्ड इधर एक बॉन्ड इधर, ये हो गई इसकी लीनियर स्ट्रक्चर। और लीनियर स्ट्रक्चर जब होती है तो बॉन्ड एंगल होता है 180, ठीक है, 180। अब यहाँ पे दो लोन पेयर अगर बात करें सिंगलेट की, सिंगलेट की बात करें, सिंगलेट की बात करें तो क्या होगा इसमें, देखो सेंटर में नाइट्रोजन और एक बॉन्ड बना है, अब इसके पास दो लोन पेयर, एक इधर और एक इधर, ठीक है। तो इसकी आपको कहीं से स्ट्रक्चर लीनियर दिख रही नहीं दिख रही, तो इसका बॉन्ड एंगल ज़्यादा से ज़्यादा 90 के नीचे ही होगा, ठीक है, 90 के नीचे ही होगा, 100 भी हो सकता है, कहीं पे भी इनके इनके बीच का बॉन्ड जो है वो 100 के करीबन हो सकता है, लेकिन इनके बीच का 90 के नीचे ही होगा, ठीक है। तो इसकी बॉन्ड लेंथ कम है सिंगलेट की और इसकी ट्रिपलेट की ज़्यादा है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे बॉन्ड लेंथ ज़्यादा है ट्रिपलेट कार nitrene की, तो इसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा है सिंगलेट से, ठीक है। चलो बात करते हैं Formation of Nitrene, nitrene कैसे बनती है, ठीक है। अब यहाँ पे एक ये कंपाउंड दे दिया गया है जिसको कहते हैं हाइड्रोजोइक एसिड, ठीक है। ये जो है वो हाइड्रोजोइक एसिड है और इसमें क्या होगा, ये बॉन्ड जो है वो टूट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे N2 gas निकल जाएगी, अलग हो जाएगी और बन जाएगी nitrene, ठीक है। चलो तो आपने समझा स्टेबिलिटी का ऑर्डर और Formation of Nitrene, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि मुझे और भी वीडियो बनाने का उत्साह मिले। धन्यवाद, आपका सपोर्ट मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। Thank you for watching my video. Bye bye, Ram Ram.